नमस्कार शिक्षार्थियों, पिछले दो व्याख्यानों में हमने पारिवारिक संसाधन प्रबंधन प्रणाली एवं प्रक्रिया और समय प्रबंधन के बारे में चर्चा करी थी। आज हम ऊर्जा प्रबंधन के बारे में बातचीत करेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं, दैनिक कार्यों एवं किसी भी विशेष कार्य को करने के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अतः किसी भी कार्य को पूर्ण करने के लिए संसाधन एवं समय के प्रबंधन के साथ साथ हमें ऊर्जा का प्रबंधन करना भी अनिवार्य है। जीवन, विकास और शारीरिक क्रियाओं के लिए ऊर्जा प्रत्येक व्यक्ति की मूलभूत आवश्यकताओं में से एक है। कार्य गतिविधि के अनुसार समय की योजना बनाई जा सकती है और निगरानी भी की जा सकती है, लेकिन गतिविधि के अनुसार ऊर्जा आवश्यकता की योजना बनाना और निगरानी करना आसान नहीं है। यह व्यक्ति से व्यक्ति में भिन्न होता है और शारीरिक क्रियाओं और मापदंडों से प्रभावित होता है। ऊर्जा शरीर में गतिशील जैव रासायनिक प्रतिक्रियाओं के माध्यम से प्राप्त की जाती है और निम्न कारणों में इसका उपयोग किया जाता है, जैसे चयापचय प्रक्रिया के रखरखाव में, विकास को बढ़ावा देने में, शरीर के तापमान के विनियमन में, विभिन्न शारीरिक गतिविधियों के प्रदर्शन में। घरों और व्यावसायिक गतिविधियों को करने के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। किसी भी गतिविधि को करने के लिए शारीरिक प्रयास, मानसिक प्रयास, दस प्रयासों का संयोजन आवश्यक है। प्रत्येक गतिविधि के लिए उपयोग किए जाने वाले प्रयासों के संयोजन के अनुसार ऊर्जा लागत में परिवर्तित होती है। अच्छी तरह से संतुलित ऊर्जा व्यय पैटर्न रखने के लिए गृहिणी को विभिन्न गतिविधियों की ऊर्जा लागतों को जानने की आवश्यकता होती है। गतिविधि लागत करते समय ऊर्जा लागत प्रति मिनट ऑक्सीजन खपत या दिल की दर के आधार पर गणना की जाती है। घरेलू कार्यों को ऊर्जा लागत के अनुसार हल्के, मध्यम और भारी कार्यों के रूप में वर्गीकृत किया गया है। मध्यम या भारी काम के लिए चलने और खड़े होने के साथ साथ मैनुअल और टॉर्सल प्रयासों के विभिन्न रूपों की आवश्यकता होती है। भारी कार्य वह कार्य है जिसमें अत्यधिक ऊर्जा खर्च होती है व थकान भी अधिक लगती है। मध्यम कार्य वह है जिसमें कम ऊर्जा का प्रयोग होता है व थकान कम लगती है। हल्का कार्य वह है जिसमें ऊर्जा बहुत कम लगती है और थकान भी बहुत कम होती है। जब हम ऊर्जा की आवश्यकता की बात करते हैं कि किस कार्य को करने में कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी, उसका वर्णन हम यहाँ पे करेंगे। जैसे यदि हम कोई काम नहीं कर रहे हैं तो हमें एक कैलोरी प्रति मिनट ऊर्जा की आवश्यकता है। यदि हम खड़े होकर बैठकर कुछ काम कर रहे हैं या सिलाई बुनाई कर रहे हैं या सफ़ाई का कुछ जैसे काम वैक्यूम क्लीनर से कर रहे हैं तो हमें एक से दो कैलोरी प्रति मिनट ऊर्जा की आवश्यकता है, जो कि अत्यधिक हल्का काम है। मध्यम कार्य वह है जिसमें दो से तीन कैलोरी प्रति मिनट ऊर्जा की आवश्यकता है, जैसे चलना, झाड़ू लगाना, खड़े होकर पोछा लगाना आदि। भारी कार्य जिसमें कि तीन से चार कैलोरी प्रति मिनट ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जैसे फर्श की धुलाई करना, लिपाई करना, सीढ़ी साफ़ करना आदि। अत्यधिक भारी कार्य वह है जिसमें चार कैलोरी प्रति मिनट से अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जैसे बागवानी लगाना, खरपतवार निकालना, घास निकालना, छोटे बच्चों या वृद्धों की देखभाल करना आदि। ऊर्जा व्यय को नियंत्रित करने के तरीके हैं, जिससे कि हमारा काम अच्छी तरह से और सुचारू रूप से हो सके और ऊर्जा का व्यय भी अत्यधिक ना हो। काम करने के लिए एक बेहतर मानसिक दृष्टिकोण विकसित होना चाहिए। अनावश्यक मोशन को खत्म या कम करना चाहिए। सुविधा के लिए कुशल उपकरण या अन्य सामग्री का प्रयोग करना चाहिए। सुविधा के अनुसार आवश्यक उपकरण और अन्य सामग्री व्यवस्थित करना भी आवश्यक है। काम करते समय शरीर की मुद्रा को सही बनाए रखना महत्वपूर्ण है। काम करने में लय विकसित करना चाहिए। कौशल और तकनीक में सुधार महत्वपूर्ण आयाम है। भारी कार्य करते समय पर्याप्त आराम अवधि के साथ काम करना चाहिए। अब हम ऊर्जा प्रबंधन की बात करते हैं। ऊर्जा प्रबंधन अधिक कठिन और जटिल प्रक्रिया है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति को विभिन्न कार्य को करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा उनके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पर निर्भर करती है। अत्यधिक लंबे समय तक गृहिणी को काम करने से अनेक स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ जैसे अस्थि मज्जा विकार, पीठ व कमर दर्द, गठिया जैसे रोग हो जाते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, परिवार के प्रारंभिक व अनुबंधन चरण में कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, परंतु उसके आगे के चरण में हमें अत्यधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है कार्य को सुचारू रूप से करने के लिए। ऊर्जा प्रबंधन के लिए आवश्यक है कि प्रत्येक कार्य में लगने वाली ऊर्जा का अनुमान लगा लें और कार्य के अनुक्रम को बदल कर कार्य करें। महिलाओं को हल्का, मध्यम तथा भारी कार्य का ज्ञान होना चाहिए। यदि एक से अधिक भारी कार्य एक साथ किए जाएँ तो अत्यधिक थकान हो जाती है। यदि सभी भारी काम जैसे पानी लाने का कार्य, लकड़ी काटने का कार्य और घर की ज़मीन लीपने का कार्य लगातार इसी क्रम में किए जाएँ तो अत्यधिक थकान का अनुभव होता है।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हम विभिन्न क्षेत्रों में कार्य करते हैं, अतः इन कार्य को सुचारू रूप से करने के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कार्य को सुचारू रूप से पूर्ण करने के लिए हमें ऊर्जा का प्रबंधन करना चाहिए। उचित ऊर्जा प्रबंधन कार्य प्रदर्शन के तीन महत्वपूर्ण घटकों से संबंधित है। कार्यकर्ता के क्षेत्र में, कार्य के क्षेत्र में, कार्य स्थान के क्षेत्र में। कार्यकर्ता क्षेत्र में, जिसका अर्थ है कि कार्यकर्ता वह व्यक्ति है जो कोई गतिविधि या कार्य कर रहा है। कार्यकर्ता आदान की लागत में चार व्यापक घटक महत्वपूर्ण होते हैं। प्रभावशाली घटक जैसे दृष्टिकोण, भावना और हित। प्रभावी घटक मुख्यतः व्यक्ति की व्यक्तिगत भावनाओं से संबंधित है। यह रवैया और रुचियाँ, उसकी प्राथमिकताओं और नापसंद आदि को प्रकट करते हैं। संज्ञात्मक घटक ज्ञान, विचार, प्रक्रियाओं और कौशल निहित। संज्ञात्मक घटक सोच समझने के ज्ञान, लक्ष्य निर्धारित करने और परिभाषित करने, कार्य करने के दौरान निर्णय लेने का वर्णन करता है, ताकि कार्य को नियंत्रित किया जा सके और आदतों और कौशल का विकास और उपयोग सुचारू रूप से किया जा सके। समय वाला घटक व्यक्ति का समय और कार्य में लगने वाला समय। यह ऊर्जा प्रबंधन हेतु बहुत ही महत्वपूर्ण घटक है। किसी कार्य में लगने वाला समय ऊर्जा व्यय को निर्धारित करता है। शारीरिक घटक, काम करते समय शरीर के अंगों का उपयोग होता है। हमारा शरीर घटक ऊर्जा प्रबंधन का मुख्यतः आम आयाम है। व्यक्ति की शारीरिक स्थिति ऊर्जा प्रबंधन का नियत करती है। कार्य के क्षेत्र में, कार्य के क्षेत्र में ऊर्जा प्रबंधन कार्य किस प्रकार का है उस पर निर्भर करता है। अतः महिला को हल्का, मध्यम व भारी कार्य का उचित ज्ञान होना चाहिए। कार्यस्थान के क्षेत्र में अनुचित काम करने का तरीका, कार्य क्षेत्र, कार्य स्थान की ऊंचाई, गहराई और कार्य केंद्र हमारी थकान का कारण बनता है। व्यक्ति के कुशल प्रबंधन हेतु कार्यस्थल में उचित उपकरण, आपूर्ति, भंडार स्थान आदि होना चाहिए। इनमें से कोई भी गलत पहलू थकान का कारण बन सकता है। अनुचित समय सीमा, भावनात्मक तनाव, अपर्याप्त जानकारी या कम ज्ञान और सूचना अधिभार जैसे परिस्थितियाँ थकान और तनाव का बढ़ा सकती हैं। अभी तक हमने ऊर्जा प्रबंधन के बारे में बात करी। अब हम बात करते हैं कि ऊर्जा व्यय के लिए क्या प्रबंधन प्रक्रिया है। योजनाबद्ध तरीके से ऊर्जा का उपयोग करें, ऊर्जा प्रबंधन को नियंत्रित करें। जब हम योजनाबद्ध तरीके से ऊर्जा का उपयोग की बात करते हैं, जैसा कि हम जानते हैं ऊर्जा प्रबंधन सीधे काम के प्रदर्शन से जुड़ा हुआ है। इसलिए इस संसाधन की योजना बनाने में प्रमुख निर्णय यह है कि काम कब और कैसे करें। इसके लिए न केवल ऊर्जा व्यय को कम करने के लिए सावधानीपूर्वक निर्णय करें, बल्कि शारीरिक असुविधा और थकान से बचने के लिए भी उपयोगी सिद्ध होगा। काम करने के लिए निर्णय लेने पर समस्या समय नियोजन के साथ जुड़ा हुआ है। इसमें एक समय सारणी तैयार करना शामिल है, जिसमें हल्के और भारी कार्य वैकल्पिक रूप से व्यवस्थित करें। जब हम ऊर्जा प्रबंधन को नियंत्रण करने की बात करते हैं, ऊर्जा के उपयोग में कार्य योजना तैयार हो जाने के बाद इसे कुशल रूप से लागू करने की समस्या उत्पन्न होती है। कार्य सरलीकरण की विभिन्न तकनीकों से ऊर्जा प्रबंधन को कुशल एवं व्यापक रूप से नियंत्रित किया जा सकता है। संक्षेप में हम यह कह सकते हैं कि घर में काम करने के लिए समय और ऊर्जा दो महत्वपूर्ण संसाधन हैं। वे मात्रा और गुणवत्ता दोनों से सीमित हैं, लेकिन ऊर्जा का अध्ययन समय की तुलना में अधिक जटिल है। चूँकि घरेलू कार्य करने के दौरान प्रत्येक व्यक्ति द्वारा प्राप्त ऊर्जा की मात्रा अलग होती है, इसलिए इसे इस तरह से योजना बनाने के लिए बहुत सावधान रहना चाहिए ताकि उपलब्ध समय और ऊर्जा की सीमित मात्रा में अधिक काम किया जा सके।